नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल पर। और क्योंकि बहुत कम टाइम है तो इसलिए बिना टाइम वेस्ट किए मैं सीधे टॉपिक पे आती हूँ। आपको याद है मैंने वीडियो अपलोड किया था जिसमें मैंने संस्कृत की जितनी महत्वपूर्ण रचनाएँ हैं वो उनकी रच कि, कौन उनके रचयिता हैं, उसमें कितने सर्ग हैं, उसके कितने खंड हैं, उसमें किस बात का वर्णन है, इस टाइप की सारी चीज़ें एक्सप्लेन की थी क्योंकि परीक्षा में पूछी जाती है। तो उसी का ये सेकेंड पार्ट है, एक तरह से कह सकते हैं आप सेकेंड पार्ट। लेकिन यहाँ पे मैंने सिर्फ क्या दिया है, वो जो फेमस फेमस रचनाएँ हैं उसके बारे में उनका नाम यहाँ पे मैंने दिया हुआ है, उसका कलेक्शन है जिसको आप एक बार याद कर लीजिए, क्योंकि आएंगी तो जाहिर सी बात है आएंगी ही, आपको पढ़े रहेंगे तो आपको क्या है कि अगर ऑप्शन में दिख भी गया तो आपको ध्यान आ जाएगा। वो वीडियो अगर जो मैंने आपको बताया अभी उसको अगर आप देखना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने दे रखा है उसका लिंक, आप वहाँ से चेकआउट कर सकते हैं। तो अगर आप मेरे चैनल पे न्यू हैं तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करके और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको हमारे नेक्स्ट सारी वीडियोस मिलते रहें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो ये है कालिदास। कालिदास ने जो मेन फेमस रचना है, वैसे उनकी रच, सारी जितनी भी रचनाएं हैं बहुत ही फेमस है। तो यहाँ पे उसका जो मैंने कुछ दे रखा है नाम, तो एक आपका है मालविकाग्निमित्रम। इसके बाद ये इंपॉर्टेंट है, ये क्यों इंपॉर्टेंट है, ये कालिदास की पहली रचना है मालविकाग्निमित्रम, ठीक है, ये ध्यान रखिएगा। इसके बाद है ऋतुसंहार, मेघदूतम, विक्रमोर्वशीय, तो ये सारी चीज़ें इनके बारे में मैंने डिटेल अपनी पिछली वीडियो में आपको दे रखी है कि ऋतुसंहार है, मेघदूत, इसमें कितने सर्ग हैं, कितने खंड हैं और कितने मतलब इसमें किसकी जो है वर्णन किया गया है, ठीक है। आपको याद है मेघदूत में किसका वर्णन है? नहीं याद है? चलिए एक बार देख लीजिएगा, ठीक है। मार्ग का वर्णन है, कहाँ से कहाँ तक के मार्ग का वर्णन है, अब उसके लिए आपको देखना पड़ेगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो पतंजलि, इनकी जो रचनाएं हैं महाभाष्यम, महानंद काव्यम, तो ये दो मैंने लिख रखी है, और भी रचनाएं हैं पर यहाँ पे मैंने फ़िलहाल दो लिख रखी हैं, आप इसे ये नोट डाउन कर लीजिए, कॉपी ले लीजिए, कलम ले लीजिए, नोट करते चलिए ताकि रिवीजन में आराम रहे। नहीं तो कितनी बार आप वीडियो खोल खोल के देखेंगे, वैसे तो देखेंगे तो मेरे ही अच्छे, मेरे लिए अच्छा है <laughs> लेकिन आपकी पढ़ाई के लिए आपका टाइम वेस्ट होगा, तो आप नोट डाउन कर लीजिए उसको, ठीक है। अगला देखते हैं हम, पंडित राज जगन्नाथ, इन्होंने क्या क्या रचनाएं की हैं? सुधा लहरी, प्राण भरण, लक्ष्मी लहरी, अमृत लहरी, करुण लहरी, गंगा लहरी, लहरी ही लहरी, मतलब जिस जिसमें लहरी है तो वो सब क्या है, पंडित राज जगन्नाथ, ऐसे याद करिए। एक एक्सेप्शन है प्राण भरण, इसके आगे भी लहरी लगा होना चाहिए था, सही था। चलो अगला देखते हैं, भरत मुनि, इनका सबसे फेमस जो है वो यहाँ पे मैंने लिख रखा है, सबसे फेमस इनका है नाट्यशास्त्र, ठीक है, ये तो आपको याद होगा तो मैं इस पर टाइम वेस्ट नहीं करूँगी। अगला देखते हैं, बाण बाणभट्ट, इनकी रचनाएं जो हैं चंडी शतक, कादम्बरी, कादम्बरी के बारे में, हर्षचरित के बारे में मैंने बताया था आपको पिछले वीडियो में। इनकी डिटेल्स जो हैं, किसका वर्णन है, कितने सर्ग हैं, कितने उच्छ्वास हैं, सब मैंने बता रखा है। अगला देखते हैं भास। तो भास की जो रचनाएं हैं फेमस यहाँ पे मैंने लिख रखी है, स्वप्न वासव दत्तम और प्रतिज्ञा यौगंधरायण।
इतने लंबे नाम क्यों होते हैं, याद करने में प्रॉब्लम होती है, पर चलो ठीक है। तो ये भास की रचनाएँ हैं, आपने नोट डाउन कर लिया? अगर नहीं किया तो मैं, अगर मेरी बोलने की स्पीड ज़्यादा हो ना तो आप पास कर लिया करिए वीडियो को नोट डाउन करने के लिए, क्योंकि मैं चाहती हूँ वीडियो छोटा ही रहे ताकि आपका टाइम बचे, वेस्ट ना हो इधर उधर की बातों में। अगले आपका पाणिनि, इन्होंने अष्टाध्यायी की रचना की है, ये बहुत फेमस है, ये सबको पता है। पर एक रचना और यहाँ पे मैंने लिख रखी है, जाम्बवी, जाम्बवती विजयम, ठीक है, जाम्बवती विजयम। अगला आपका दंडी, तो इनका दश कुमार चरितम बहुत फेमस है, इसके हम लोग जिक्र कर चुके हैं। एक मैंने यहाँ पे ऐड किया है काव्यादर्श, ठीक है, इसको भी नोट डाउन कर लीजिए। अगला आपका राजशेखर, यहाँ पे देखिए मैंने आ, कुछ चीज़ें बता रखी हैं आपको जो कन्फ्यूज़न क्रिएट करेंगी, तो वो वीडियो के लास्ट में मैंने बहुत अच्छे से एक और एग्जांपल देके बताया हुआ है, पर यहाँ पे एक एग्जांपल आ गया है तो देख लेते हैं। देखिए काव्या मीमांसा, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है, ये इंपॉर्टेंट है। ये किसने लिखी है? राजशेखर ने। दूसरा जो आपका है मीमांसा सूत्र, मिलता जुलता नाम है, मीमांसा जो है इसमें कॉमन आ रहा है, मिलता जुलता सूत्र है, मतलब नाम है सॉरी, मीमांसा मीमांसा, लेकिन इसको लिखा है किसने? जैमिनी ने, और इसको लिखा है राजशेखर ने। तो ये आपको याद रखना पड़ेगा, तो इसको ध्यान से नोट डाउन ही कर लीजिए, कंफ्यूजन ना हो इसमें, ताकि ठीक है। अब कैसे याद रखना है वो आप एक दो बार पढ़ेंगे वैसे भी याद हो जाएगा। मीमांसा सूत्र है तो जैमिनी है, राजशेखर ने काव्य की मीमांसा की है, व्हाट आगे बढ़ते हैं। ऐसे ही कुछ और कंफ्यूजन वाले टॉपिक्स हैं जो मैंने लास्ट में कवर कर रखे हैं। नेक्स्ट जयदेव, चंद्रालोक और Geet Govind. Geet Govind is very famous, so this is very important. लेकिन जो चीज़ें इंपॉर्टेंट हो जाती हैं कहीं ना कहीं वो थोड़ी ईजी भी हो जाती हैं जो बहुत फेमस हो जाती हैं, तो इसलिए चंद्रालोक भी आपको याद रखना है। नेक्स्ट है आपका रूप्यक। रूप्यक ने रचना की है हृदय लीला और व्यक्ति विवेक, ठीक है, तो ये आप याद कर सकते हैं, रूप हृदय विवेक, कई तरीके से आप याद कर सकते हैं इसको, आप समझ गए होंगे, मैं अपने से <laughs> एक्सप्लेन नहीं करना चाह रही हूँ इसे। चलिए आगे देखते हैं। मम्मट, मम्मट ने काव्य प्रकाश की रचना की है। Kavya Prakash this is also very famous, तो आप इसको याद कर लीजिए, अगर नहीं याद है तो वैसे याद होगा। अगला है आपका कपिल, कपिल का है सांख्य सूत्र। नेक्स्ट वरदराज, ये लहरी जैसा ही है, इसमें भी हर सारे जो रचना है उसमें है कौमुदी, तो सार सिद्धांत कौमुदी, लघु सिद्धांत कौमुदी और मध्य सिद्धांत कौमुदी। तो ये किसका है? वदर वरद राज का है, कौमुदी वाले जितने भी हैं, ठीक है। तो इस टाइप से इसे याद रख सकते हैं, सिद्धांत करके और कौमुदी करके है वरदराज। अगला देखते हैं विश्वनाथ ने रचना की है साहित्य दर्पण की, ये भी आप इसको ज़रूर याद कर लीजिए। साहित्य दर्पण की रचना किसने की है? विश्वनाथ ने। अगर आपको वीडियो अच्छा लग रहा हो तो प्लीज़ अब तो लाइक का बटन मतलब दबा ही दीजिए। फ्री ऑफ कॉस्ट है, इसमें कुछ भी आपका लगना नहीं है, टाइम भी नहीं वेस्ट होना है, मतलब एक बटन क्लिक करने में टच स्क्रीन है, मेहनत भी नहीं लगनी है। <laughs> चलिए आगे बढ़ते हैं। यहाँ पे एक और है कन्फ्यूज़न क्रिएट करने वाला, इसको बहुत अच्छे से देख लीजिए। ब्रह्मसूत्र ये भी है और ब्रह्मसूत्र ये भी है, दोनों संस्कृत की रचनाएँ हैं। यहाँ पे वेदांत लगा हुआ है ब्रैकेट में, यहाँ वेदांत नहीं लगा हुआ है। इस ब्रह्मसूत्र की रचना की है शंकराचार्य ने और इस ब्रह्मसूत्र की रचना की है बादराय बादरायण ने। तो अब आपको ये चीज़ को बहुत अच्छे से ध्यान रखना होगा। कब मान लीजिए एग्जाम में से ब्रह्मसूत्र लिख कर आ गया, सिर्फ ब्रह्मसूत्र, और ये ऑप्शन में नहीं दिया है, ये ऑप्शन में है, तब आप इसको लगाएंगे, क्योंकि यहाँ पे देखिए ब्रैकेट में है वेदांत, तो मतलब कि फिर वो ब्रह्मसूत्र यही वाला ब्रह्मसूत्र। लेकिन अगर आया है और ऑप्शन में ये ये भी है और ये भी है, तो आपको क्या लगाना है, सिर्फ ब्रह्मसूत्र लिखा है, ऑप्शन में ये भी है ये भी है, तो फिर ये गलत होगा और ये सही होगा, ठीक है। तो इसी तरह से ये मैंने ऐसा कलेक्ट कर रखा है, जो भी कंफ्यूजन क्रिएट करने वाले क्वेश्चंस थे, टॉपिक्स थे, वो मैंने यहाँ पे इंक्लूड रख कर रखा है। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ इसको शेयर करना अपने दोस्तों के साथ बिल्कुल मत भूलें, किसी और की भी हेल्प हो जाए। और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको नए वीडियोस जो है मिलते रहें। कमेंट ज़रूर करिएगा आपको ये वीडियो कैसा लगा। कमेंट करने से मुझे पता चलता है कि मतलब किसने मेरी वीडियो को देखा, तो मुझे उनके नाम पता चलते हैं, तो मुझे काफ़ी अच्छा लगता है। एंड इस और ज़्यादा वीडियो आप जाके प्लेलिस्ट में चेकआउट कर सकते हैं। So keep studying, all the best for your exams. Bye bye.